मन्य अध्यक्जी मैं इस सदन को सदन के सभी सदस्यों को फिर से एक बार कहना चाहता हूँ कि कुरुपिया जम्मु कस्मिर की स्थीती को हम समझे रादनिती करने के लिए ऐसा कोई बयान न दे जिससे जनता गुमरा हो दे मन्य अध्यक्जी यहां कहा गया कि धारा 370 हटाने के वक्त जो वादे किये गए थे उसकी दिसा में क्या किया मैं तो जरूर इसका जवाब दूँगा मुझे मुझे मौका दी दी या आपने जवाब देने खा मगर भई 17 मैने होए धारा 370 हटे हुए आप हमसे हिसाब माग र करा इसका हिसाब लेकर आये हो क्या क्या किया सत्तर साल और अगर सत्तर साथ धंग से चलाजे तो हमसे हिसाब मागने का समय ही नहां था मानने अध्यक्जी उनको भी मालूम है कि धारा 370 हटने के बाद अभी तो वहाँ पर प्रसाशन स्थीति को समाल रहा था इतने में कोविड लग गा है एक साल लगबग लगबग सब कुछ बंद रहा है और हमसे हिसाब माग रहे हैं मुझे कोई आपति नहीं मैं हिसाब दे देता हूं एक एक काम का हिसाब देता हूं एक एक बात का हिसाब देता हूं मुझे उसमें कोई आपति प्रंतु मैं इतना कहना चाहता हूं मन्य दग्जी जिनको पीडियों तक सासन करने का मौका दिया वो जरा अपने गिरेबान में जहांक कर देखे कि हम हिसाब मांगने क लायक है या नहीं है मान्या जग्जी दारा 370 को हटाने का मसला कोट में है मसूदी साब हाई कोट के जज रहे हैं सुने के लिए नहीं बैठें मगर मुझे रेकोर्ड तो क्लियर करना ही पड़ेगा उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोट में मामला लंबित है मनिस्तिवारी जी ने अच्छा हुआ लंबित है मानने अध्यक्जी उनको कोट का प्रोसीजर मालूम है और ए मामला कोट में लंबित बहस हुआ और बाद में पांच जजों की बेंच को सुप्रत किया गया है अगर इतनी अनकॉंसिट्रेशनालिटी इसमें दिखाई पड़ती है तो सर्वोच अ सर्वोच अदालत ने यह नहीं कहा है कि इस कानून का अमल नहीं हो सकता उन्होंने उसको विचाराधिन रखा है जब सर्वोच अदालत पूछेगी तब हम जरूर जाएंगे जवाब देंगे और सर्वोच अदालत नहीं नहीं करेगी मगर कहीं पर भी एक आनूनी स्थिती नहीं है कि इसका अमल नहीं हो सकता इसके कारण जम्मू और कस्मिर का पूरा विकास को हम रोक कर बैठ जाए वहाँ पर development के कामों को हम रोक कर बैठ जाए और मुझे कह रहे हैं मान्य सदस्य स्वीतिवारी जी कि हम जाए और सुप्रीम कौड को अरजी दे कि इसको जल्दी सुनवाई करो मानिय अध्यक्जी में उनको कहना चाहता हूं कि हम तो सुप्रीम कौट के सामने है ही एक पक्स लेकर कि इस देश में धारा 370 नहीं होनी चाहिए इसलिए हमने हटा है मगर आप तो सुप्रीम कौट के सामने ही नहीं हो भई ना हा ना बीच का रास्ता लेकर चल रहे हो और दोनों और बोल रहे हो यह तो आप भी कर सकते थे सुप्रीम कौट में जाकर कि वे जल्दी सुनवाई करो यह भी आपको मालू है कि सुप्रीम कौट आजकल वर्चुल सुनवाई करता है और जिसमें 70-800 वकिल एड़ोकेट्स खड़े होंगे पार्टियां इतनी होगी इसकी वर्चुलन सुनवाई संभव नहीं है यह आपको भी मालूम है इसलिए सुनवाई नहीं हो इसका एक बड़े हिस्से का बार आमने सामने की सुनवाई करेगा तब जरूर सुप्रीम कौट अपनी प्राविटी के इसाप से इसको सुनेगा मगर तब तक कोई काम न करे क्या एक कीस प्रखार के उधार इस सधन के अंदर दिये जाते हैं मन्य अध्यक्जी सदस्यटी सुमतिव और काफी सारे सदस् कि ये बिल लाने का मतलब ही है कि अब जम्मु कस्मिर को स्टेट हूड नहीं मिलेगा भई बिल को पाइलोर तो मैं कर रहा हूँ लेकर मैं आया हूँ मन्सा मैंने सपष्ट कही है कहीं पर भी नहीं लिखा है कि स्टेट हूड इससे नहीं मिलेगा आप कहां से ड्रॉक करते ह अब की मन की आसंकाओ को जम्मू कस्मिर की जनता पर क्यों ठोपरे हो मैंने इसी सदन में कहा है और फिर से कहता हूँ कि इस मिलका जम्मू कस्मिर के स्टेट उड़ से कोई लेंदे नहीं है उप्यूक्त समय पर जम्मू कस्मिर को स्टेट उड़ दिया जाएगा और कह रहे हैं कि स्टीट उड़ी देना है तो एगमूट में क्यों लेकर आए तेरा एगमूट केडर को ही समझ लेते हैं क्या रूनाचल राज्य नहीं है क्या गोवा राज्य नहीं है मिजोरम राज्य नहीं है इस सारे राज्य ही है जरा ध्यान से पढ़ लेते तो इतनी इस्तिती ही होती है वहाँ पर अपसर भेदने पड़ते हैं और वो राज्य के विकास के लिए जाते हैं जो अपसर एगमूट केडर के हैं वही मसूरी की जगे पर ट्रेनिंग लेकर आते हैं जो जमुकस्मिर केडर के लोग पहले लिया करते यह ओल इंडिया केडर है मानेवर और OEC साब इसका हिंदू-Muslim में विभाजन करते हैं भाई आपके मन में सब चीजग हिंदू-Muslim है मैं तो समगता हूं OECG आप मगर आप देश के अफसरान को भी हिंदू मुस्लिम में डिवाइट करते क्या करते हैं एक हिंदू अफसर मुस्लिम जनता की सेवा नहीं कर सकता एक मुस्लिम अफसर हिंदू जनता की सेवा नहीं कर सकता कि इस प्रकार के देश में हम आगे बढ़ने जा रहे है अफसरों की सं हुआ हैं इस तरह से तो मान्यवर कस्मिर के अंदर सांति नहीं होगी ज्यादे चिन्था ज्यादा उचाठ संसय बढ़ेंगे मेरा सभी से निवेदन है इस तरह से नहीं करना चाहिए अभी उन्होंने और निवेदन कर दिया मानने वर कि तूजी से फोर जी विदेशियों के दबाव में किया है वेसिसाब को मालूम नहीं है जिसका वो समर्थन करते थे वो UPA की सरकार चली गई है नरेंद्र मोदी की भारतिय जनता पार्डी की सरकार है इस देश के फैसले ये देश करता है इस देश के फैसले इस देश की संसर्थ करती है कोई हम पर दबाव नहीं कर सकता और हमने उसको इस लिए रिस्ट्रिक किया था मानेवर कि कुछ समलने के लिए समय चाहिए था अफ़ाय न फिलाई जाए इसके लिए एक समय चाहिए था और आप हमें पूछ रहे हो अधिरंगन जी 2G और 4G आपने तो मोबाइल ही बंद कर द यह थे बातपई जी की सरकार ने आकर 2G 4G छोड़ो मोबाइल सर्वीस ही बंद कर दी थी कहां गये थे उसक्त सारे अधिकार मैं आपको पुझना चाहता हूं मानेवर आपके माध्यम से कहां गये थे सारे अधिकार जब विपक्स में बैठते हैं तब अपने समय में क्या कि वरना फिर सुननी पड़ेगी मानेवर यह हमें 4G और 2G का कह रहे मैं अभी भी कहता हूं कि सबसे बड़ा नागरिक का अधिकार है सूख और सान्तीक से रहने का सलामती के साथ रहने का सलामती जहां नहीं होगी वहां सारे अधिकारों का कोई मतलब नहीं है यह नई भैसन सुरू हो गए मानेवर मैं कहना चाहता हूं कि यह जो लोग कह रहे हैं कि हम विदेश के दबाव में आकर कह रहे हैं मैं उनको पूछना चाहता हूं कि किसके दबाव के अंदर 13370 को इतने समय तक चालू रखा अपना यह तो जरा बता दीजिए किसका दबाव था कौन प्र की साशन का जनता से वादा था एक एगरिमेंट था वही मैं तो एगरिमेंट को बारी किसे पढ़ता हूं अर मैं तो मानता हूं कि पूरोवर्थ सरकारों ने भी जो वादे करे हैं उसको ध्यान से पढ़ने चाहिए और इसका अमल करना चाहिए 370 के बारे में कहा गया कि 370 और 35 से वो देश की सरकार का जम्मु कस्मिर की जनता से एग्रिमेंट था एग्रिमेंट जरूर था मगर उसमें टेंपररी सब्दा भूल जाते है पढ़ने का सब्दाने के दृंट जरूर ऊके सब्सक्राइब था वर जो मेरा हिसाब पूछ रहें सत्रा मैंने में श्ते ढूद कब दोगे श्ते ढूद कब दोगे हम जरूर देंगे मगर मैं उनको पूछना चाहता हूँ यह मैंने भी कहा है सिटू टेंपररी हैं आप 17 महिने में 17 महिने में हिसाब मागते हो तो टेंपररी तु सकता कभी ती टीर सो करें क्वाटबेंग की रादमीति कौने और व सरकार इंगी देस के हीट में फैसले करते है इस अरकार देश के भविश्य को सुदारने के लिए हम आएंगे जाएंगे लोग तंत्रे जितेंगे हारेंगे इसको ध्यान में रखकर देश के भविस्य को ताकपर हम नहीं रख सकते नहीं हम रखना चाहते हैं यह आपकी पॉलिसी है आपको मुबारक मानेवर इन्हों नहीं कहा कि लोकल अपसरों का अधिकार चला जाएगा मुझे कोई समझाए भला देश भर में आईएस आईपसर भेजे जाते हैं लोकल अपसरों का अधिकार चला जाता है क्या चला जाता है तो जम्मू कस्मीर में कैसे चला जाएगा दादा आप ज्यादा पड़ नहीं सकते अब मैं समझ रहा हूँ देश बर में यही रेशियो आपके बंगाल में भी यह क्यों अलग रखना कस्मीर देश का हिस्सा नहीं है क्यों अलग रखना और क्या कस्मीर ही हुआ को देश की वाल इंडिया केडर में आने का अधिकार न ही है कि अगर स्कूलों में पढ़ाते स्कूल जला न दिये गए होते मद्रसों के अंदर बच्चे को जाने के लिए मजबूर न करते तो कस्मीर के बच्चे भी आज आई-एस और आई-पी-एस अबसर बने हो इसकूल किसके टाइम में जल गए और मेरा हिसाब ले रहे हैं कुछ से इसाब मांग रहे हैं कितने लोग मर गए यह हो गया वो गया मनीज भाई कॉंग्रेस का सासा नियाद करो क्या होता था अजारों लोग मारे जाते थे सालों तक करफिव रहता था और परिस्तिति का आखडों के अधार पर जरा आकलन करो मैं इसमें जाना नहीं चाहता क्योंकि तूटू में में होती है कस्मीर में सांती बहुत बड़ी चीज है और जो असांती का समय था उसको मैं याद भी करना नहीं चाहता बगवान करे कभी यह सी असांती वहां नहीं हो और नहीं होगी क्योंकि अब हमारा साथ मानेवर मसूदी साब कहते हैं कि असी प्रत्षत जगे पर डाइरेक रिक्रूट रखे तो भई डाइरेक रिक्रूट पर क्यों भरोसा नहीं है देश के हर आज्यकी इस्तिति है मानेवर कि डाइरेक रिक्रूट अफसर होते है इसका एक प्रो रेटा है प्रमोशन होता है ज पुरे देश का administrative infrastructure इसी आधार पर बना है अब जम्मु कस्मीर के अंदर cheap popularity के लिए ये कहना कि एसी प्रत्रत अफशर बाहर के है कोई बाहर का नहीं है सभी भारत मता की संतान है इसी भारत में जन्वें बाहर का क्या होता है कि नई पेटन और नई फैसन विक्सित करिए बाहर का है दादा आपको नहीं कह रहा है माने वारे गलत रास्ता है इस रास्ते पर डेश में बलाई नहीं होते मसुधी साब बेज कि आपने बॉडो लेंड को ये दे ठिया मनिपूर को ये दिया कास्मीर को किने अरे मसूदी साहब जरा सच बुला करिये आप तो जज हो सब कुछ पढ़ते हो सभी एकोड निकाल कर कर दीजे किसी को अलग समविदान नहीं दिया है किसी को अलग जंडा नहीं दिया है किसी को धारा 370 नहीं दिये है और ये तो हमारा वादा था देश की जंटा को 1950 से किस द दो विदान, दो निसान, दो प्रदान नहीं रहेंगे और आज नमोदी जी के नेत रुता में हमने इसको समा पसंदे है